Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
आज का जो कंसेप्ट है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार है। तीन बातें मैं बताऊंगा। सबसे पहले तो हमें भिक्खुओं को, भिक्खुणियों को, जो तीर्थंकर हैं, जो उनके अनुयायी हैं, जिनको निगठनाथ बोलते हैं, निकट बोलते हैं, और जो बुद्ध हैं, उनको उठाना है। आज का दिन उनके उठाने के लिए, उनको जगाने के लिए, उनके, उनको चतुर्मास है यानी चार महीने की जो योग की साधना की, vipassana की जो अवधि है वो पूरी हो जाने का अलार्म हम उनको देते हैं और उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि अब आप उठ जाइए, अपनी उंगलियां चटकाइए, आपकी बैठे-बैठे vipassana साधना में उंगलियां जाम हो गई हैं, खून जाम हो गया है, हड्डियां जाम हो गई हैं, तो उनको ठीक करिए। तो इसको बाद के दिनों में, क्योंकि ये जो फेस्टिवल है या जो प्रक्रिया है, ये बुद्ध को उठाने की प्रक्रिया या महावीर को उठाने की प्रक्रिया या उनके अनुयायी जो बाद में भिक्खु भिक्खुणी बने या जो उनके वहाँ जैन मुनि बने, उनको चार महीने बाद, चतुर्महीने बाद यानी बस्सावास का जो चार महीने का पीरियड है, उसको चार दिन पहले, पाँच दिन पहले, क्योंकि कार्तिक मास को चार महीने पूरे हो जाते हैं, कार्तिक मास को चार महीने पूरे हो जाते हैं, तो उनको उठाना है, उनको जगाना है ताकि वो अपनी तैयारी कर सकें। जो उधर मगध का एरिया है वहाँ तो छठ पूजा के साथ-साथ में लोग खाने पीने का इंतजाम करते हैं, उनको देते हैं। और जैसा मैंने छठ में बताया था कि जो बिंबा हैं या जो यशोधरा हैं या जो राहुल माता हैं या जो भद्दा कच्चाना हैं, उनके लिए, उनके सम्मान के लिए लोग वहाँ रखते हैं। पर साथ में ऐसा भी है कि जो खाने का सामान लाते हैं वो भिक्खुनियों की पवारना के लिए लाते हैं। ये शब्द है दरअसल पवारना, पवन की तरह निवारण करना, यानी चलना, पर्दा हटाना और आगे बढ़ने के लिए पवारना बोलते हैं। पवन से बना हुआ है, निवारण करना होता है, उससे पवारण करना होता है। तो यहाँ पश्चिम की तरफ क्या करते हैं, वहाँ तो छठ मनाते हैं, सारा काम करते हैं, पर पश्चिम में क्या करते हैं? पश्चिम के अंदर बुद्ध के जाने के बाद या बुद्ध के समय भी, क्योंकि चार मास हो रहे हैं, चतुर्मास हो रहे हैं, तो उनको जगाना है, उनको तैयारी करानी है, उनसे निवेदन करना है। तो उनको कहते थे, उठो बुद्ध, बैठो बुद्ध, vipassana से, साधना से, यानी उठो बुद्ध vipassana से, उठो बुद्ध साधना से।
अंगुलियां चटकाओ बुद्ध, यानी अपनी जो उंगलियां हैं जो आपकी जाम हो गई हैं vipassana साधना में, उनको चटकाओ, उनको हाथ पैरों को हिलाओ। नई सूत नई कपास, यानी नया सूत आ गया है क्योंकि कपास नई आ गई है और उससे सूत नया बन गया है। तो वो ये बता रही हैं, लोग ये बता रहे हैं कि चीवर बनने के लिए तैयारियां हैं, चीवर बन रहे हैं। और देव उठेंगे कत्तिक मास, यानी कि कत्तिक की पूर्णमासी है, उस दिन देव उठेंगे, उस दिन वो निकल जाते हैं। तो देव जो बोला गया है, देने वाले को देव बोलते हैं, यानी जो क्या दे रहा है, जो ज्ञान दे रहा है, जो शांति दे रहा है, जो दीक्षा दे रहा है, जो दीक्षा दे रहा है, उसको देव बोलते हैं। देव, वैसे तो देव का मतलब है देने वाला, यानी जो कुछ भी दे उसको देव, और जो कुछ भी महिला अगर कुछ देती है तो उसको देवी। इसको देवा भी बोलते हैं, देवी भी बोलते हैं। देवाति देव का मतलब है देवों का भी देव, देने वालों का भी देने वाला, यानी जो, जो सबको बांटते हैं उनको भी देने वाला। इस तरह से ये सारी चीजें चलती हैं। तो वहां जो बात बनती है इस भारत के अंदर, ये जो कत्तिक मास की जो शुक्ल एकादशी है, शुक्ल एकादशी मतलब सफेद रंग वाली, शुक्ल पक्ष होता है जब चंद्रमा आगे बढ़ता है और पूर्णमासी आती है, यानी फुल मून होने वाला है, तो उसमें जो ग्यारहवां दिन है, उस ग्यारहवें दिन को पहले बोला जाता था प्रबोधन एकादशी। प्रबोधन एकादशी मतलब बोधन करना पूरा, प्रबोधन चार महीने में पूरा प्रबोधन हो गया। बाद में इसको प्रबोधनी एकादशी बोलने लगे, संस्कृत कर दिया प्रबोधनी, प्र उसमें जोड़ दिया, और थोड़ा घटाने के बाद इसको देव उत्थान, देव उत्थान बोलने लगे। उत्थान माने उठना, देवों का उठना, और फिर बाद में सरल करके हिंदी में देव उठान, और फिर बाद में देव उठनी, क्योंकि महिला भी होती हैं, भिक्खुणी भी होती हैं, तो देव उठनी ये शब्द बाद में बने। पुराने अगर साहित्य में आप जाओगे तो इसकी कोई कहानी आपको कोई इतिहास कहीं मिलेगा नहीं, दूर दूर तक भी कोई इतिहास, कहीं कोई टाइम, कहीं कुछ नहीं मिलेगा। एक कहानी मिलती है जो कहीं फिट नहीं बैठती। आप कहीं भी जाओगे तीन लाइन की एक कहानी है, पर वो कहानी जो है वो बड़ी एक एक चीज ऐसे बताती है कि आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। देव उठान की जो प्रक्रिया है उसके अंदर हम कासाय रंग से, कासाय जिसको बाद में गेरुआ बोला गया, कासाय मतलब जो भिक्खु जिस रंग के कपड़े पहनते थे उसको गेरुआ रंग भी बोलते हैं। तो गेरुए रंग से हम अपने दरवाजे पर आज के समय प्रतीकात्मक रूप से, पहले तो हम उनको उठाना जाया करते थे, पर जब भिक्खु भी चले गए, भिक्खुनियाँ भी चली गईं और जो यहाँ जैन मुनि हैं वो भी चले गए, तो पर लोगों को याद रहा कि हमको अपने भिक्खु भिक्खुनियों को उठाना है ताकि वो चारिका के लिए जाएं, लोगों का उत्थान करें। तो अपनी दीवार पर बुद्ध का, पूरे भिक्खु संघ का, यानी बुद्ध का एक बड़ा सा वो बनाते हैं गेरुए रंग का चित्र जो मानव आकृति का होता है, और उसके अंदर छोटा सा बनाते हैं, उसके अंदर पद चिन्ह बनाते हैं, बाद में उसको गाय का चिन्ह बोलने लगे, पद चिन्ह बनाते हैं, कमल का फूल बनाते हैं उसके अंदर, कमल का फूल जो ये प्रतीक बताता है कि ये बुद्ध के जन्म से संबंधित कथा है, वो बनाते हैं। उसके अंदर धम्म चक्र बनाते हैं नीचे की तरफ, जो पैरों में आता है धम्म चक्र आता है। वो अपने परिवार के पद चिन्ह बनाते हैं। आज उनको परिवार का पद चिन्ह बोलते हैं, पर पहले वो बुद्ध के पद चिन्ह होते थे, बुद्ध के चरण पादुका होते थे, बुद्ध के चरण चिन्ह होते थे, चरिका चिन्ह, यानी कि बुद्ध के जो मार्ग है, जो चरण है, उस पर चलने वाले चिन्ह बनाया करते थे। वहां जो सामग्री रखते हैं उनको देने के लिए, क्योंकि भिक्खु जागेंगे, भिक्खुणी जागेंगे, संघ जागेंगे, तो खाने का सामान चाहिए। तो सिंघाड़े, मूली, गाजर, गोभी, गन्ना, जो फसल आई है, वो फसल जो आई है, कपास, अनाज, वो रखते थे कि ताकि उनको देना है जब वो जगेंगे, क्योंकि वो जाने वाले हैं, उनके भोजन की व्यवस्था भी होती थी। और क्या गीत गाते थे? उठो देव, बैठो देव, उंगलियां चटकाओ देव, देव नई सूत नई कपास, देव उठेंगे कत्तिक मास। ये बोला करते थे, पर ये आधा है, क्योंकि उठो देव तो देव सोए हुए हैं, तो देव कैसे सोए हुए हैं? कोई भी व्यक्ति चार महीने तक नहीं सो सकता। अगर कोई व्यक्ति या जानवर चार महीने तक सोएगा तो मर जाएगा। इसलिए वो आठ घंटे सोएगा, बहुत ज़्यादा सोलह घंटे सोएगा, पर दिन में चौबीस घंटे भी कोई सोएगा तो भी उठ जाएगा, वो सो ही नहीं सकता। आप सो के देख लीजिए। तो चार महीने तक कौन सो रहा है? चार महीने तक वो सो, सो रहा है जो चतुर्मास के अंदर ध्यान vipassana साधना कर रहा है। वो सोया हुआ है अपनी योग निद्रा में। योग माने अच्छे कर्मों को योगना, जोड़ना, योज करना, उसकी निद्रा में बैठा हुआ है। तो जब वो निद्रा में बैठा हुआ है तो क्या कर रहा है? उसको उठाना है। तो जो लोग vipassana साधना में बैठे हुए हैं, ध्यान में बैठे हुए हैं, उनको ही उठाना है। तो उनको उठाना है, इसलिए इसको बोलते हैं देवों को उठाना है, यानी देव सोए हुए हैं। और सारी पुरानी जो प्राकृतिक बात है उसके अंदर भी चार महीने ही बोला गया है, और चार महीने सिर्फ बुद्ध के या जैन के चतुर्मास होते हैं और किसी के होते नहीं। और सारे चिन्ह वही बताते हैं।
तो उनको उठाकर पवारना करानी है। कार्तिक मास के बाद सारे भिक्खु और भिक्खुणी अपना जो विहार है जहां वो चार महीने तक रहते हैं उसको छोड़ देते हैं। उसको पवारना बोलते हैं, उसको देव उत्थान बोलते हैं, उसको बुद्ध देव उत्थान बोलते हैं, उसको बुद्ध उत्थान बोलते हैं, उसको बुद्ध प्रबोधन एकादशी बोलते हैं। असली नाम है उसका धम्म प्रबोधन एकादशी, क्योंकि धम्म का प्रबोधन आरंभ होना शुरू हो जाता है। महिलाएं आज के समय व्रत रखती हैं, अपने बच्चों बच्चों के नाम वगैरह लेती हैं। ये बाद की परंपरा है, ये बाद में जुड़ी है। पर जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे कमाल की बात है कि सारा का सारा टाइम स्लॉट और उनका सोने का सिस्टम और एक एक चीज़, यहाँ तक कि उनका रंग और जो खाने की सामग्रियाँ हैं और जो व्रत रहने का तरीके हैं और जो उनकी पूजा विधि है और जो आज भी वो बुद्ध को याद करते हैं अपने घर में बनाकर, और उसकी आकृति बिल्कुल ऐसी ही बनाते हैं जैसे बुद्ध की आकृति होती थी। और उसमें दीप भी बनाते हैं, अत दीपो भव के दीप भी बनाए जाते हैं उसके अंदर चारों तरफ। ये सारा का ये सारा का सारा सिस्टम वही सिस्टम है जिसको हम पवारना बोलते हैं या छठ वहाँ पर चलता है जिसमें देते हैं। इसलिए हमको अपने भिक्खुओं को और भिक्खुणियों को जो हम पवारना का नाम लेते हैं, इसको हम धम्म प्रबोधन एकादशी भी बोल सकते हैं, या इसको धम्मदेव उठावनी भी बोल सकते हैं, या धम्मदेव उत्थान भी बोल बोल सकते हैं, कोई भी नाम ले सकते हैं। ये वही पुराना का पुराना सिस्टम है। तो हमको अपने देव यानी देने वाले, दिखा देने वाले उठाने चाहिए और पाँच दिन पहले अलर्ट होता है, उसके बाद वो तैयारी करते हैं, उसके बाद वो चले जाते हैं, क्योंकि शरीर पाँच दिन में नॉर्मल होके अपने काम पर दोबारा से लग जाते हैं और नई सूत कपास का चीवर उनको मिल जाता है, जिसको चीवर दान बोलते हैं। और कार्तिक मास में आज के समय पूरे कार्तिक मास में जब से लगता है और पूर्णमासी तक हर जगह भारत में पूरी दुनिया में कठिन चीवर, कठिन चीवर उसको बोलते हैं। पहले जो चीवर बनते थे उसको कठिनाई से बुना जाता था, धागा लेके आए, फिर सूत बनाया, फिर बारीक किया, फिर उसको रंगा, थोड़ा कठिन प्रक्रिया होती थी, बारीक बनाते थे तो कठिन चीवर बोला करते थे। कठिन का मतलब ऐसा नहीं है कहीं पत्थर जैसा कठोर है या लकड़ी का कठिन है या काठ का बना हुआ है। कठिन का मतलब है कि कठिनाई से बनाया हुआ है। पर आजकल कठिनाई नहीं है, हम उसको बोलते हैं बेशक, क्योंकि परंपरा में लकीर की फकीरी तो हम भी करते हैं, हम उसको कठिन चीवर बोलते हैं, पर वो अब आसान चीवर है। दो हज़ार रुपये दो, पाँच हज़ार, पंद्रह सौ रुपये दो, आसान चीवर है। अब चीवर आसान है, अब कठिन चीवर नहीं है। पर ट्रेडिशन है, बोलते हैं तो बोलते हैं, आप किसी को कहोगे तो नाराज़ हो जाएगा, क्योंकि हर जगह परंपरा का लांग लपेट होती है, तोड़ना बड़ा मुश्किल होता है। हालांकि बुद्ध ने बहुत सारी तोड़ी हैं, पर बुद्ध के ही फॉलोवर शब्दों के अर्थ नहीं समझते और आसान चीवर को कठिन चीवर बोलते हैं।
तो ये चीवर चलते रहते हैं। आज के समय जो चीवर दान हो रहे हैं या कठिन चीवर दान हो रहे हैं, वो फेस्टिवल का रूप ले चुके हैं। पुरानी परंपरा नहीं है। पुरानी परंपरा बड़ी महान थी। पुरानी परंपरा में सब अपने अपने घर से खाना लेके आते थे, भिक्षुओं को खाना देते थे, सेवन करते थे, अपने हाथ से बना के चीवर लाते थे, उनको चीवर देते थे। वो चीवर सब जमा हो जाते थे, जिसको आवश्यकता होती थी उसको मिला करते थे भिक्षु संघ में। वहाँ उनका जो जिस तरह आज की तरह फूल मालाओं से स्वागत होता है, जिस तरह आजकल भिक्षु फूलों के रास्ते पर चलते हैं, ऐसी कोई परंपरा रही नहीं है। बहुत साधारण तरीके से, सिंपल तरीके से उनका जाना और आना होता था। उल्लास सभी में रहता था, पर उत्सव की तरह जैसा आजकल है वैसा नहीं होता था। और भिक्खु संघ में होता था। आजकल क्या हो रहा है कि जो चीवरदान हो रहे हैं वो अलग अलग भिक्खु के भी हो रहे हैं, तो वो चार पांच भिक्खु एक साथ इकट्ठे होते हैं, फिर कहीं और इकट्ठे होते हैं। ये संघ की परंपरा नहीं है। संघ एक होना चाहिए और सारे चीवर संघ में जाने चाहिए, ये परंपरा है। अलग अलग संघ नहीं बन सकते। वो बात खैर भिक्खु जाए, क्योंकि उनको देर सवेर ठीक होना पड़ेगा। पर ये हमारी उठावनी, देव उठावनी हमारा ही फेस्टिवल है, ये गारंटेड है। हम इस पर बहस कर सकते हैं, जो व्यक्ति चाहे इस पर बहस कर सकता है, क्योंकि वैसे भी सारे फेस्टिवल हमारे हैं। दूसरा।